नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 25 नवंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला 2023 का आज होगा उद्घाटन। स्कूलों में जितने होंगे शिक्षक उतने होंगे वर्ग कक्ष। बीपीएससी उनहत्तरवीं मेंस पंजीकरण के लिए अधिसूचना जारी। Manoj Bajpayee की नई फिल्म Zoram का ट्रेलर हुआ लॉन्च। भारतीय टीम के नए फिनिशर को लेकर पूर्व क्रिकेटर ने किया दावा। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। PGCIL में 203 पदों पर निकली भर्ती। पावर ग्रिड के द्वारा power grid corporation of India limited के विभिन्न क्षेत्रों कार्यालयों के लिए जूनियर तकनीशियन ट्रेनी इलेक्ट्रीशियन के 203 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक वेबसाइट power grid dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आईटीआई के साथ 10वीं पास होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए notification को जरूर देख ले। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला 2023 का आज होगा उद्घाटन। आज यानी कि 25 नवंबर को हरिहर क्षेत्र के सोनपुर में लगने वाले एशिया के सबसे बड़े पशु मेला का उद्घाटन होने वाला है, जो कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा किया जाएगा। यह मेला 26 दिसंबर तक यानी कि कुल 32 दिनों के लिए चलेगा। वहीं कार्तिक पूर्णिमा स्नान 27 नवंबर को है। बता दें कि इस मेला को लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है, जिसमें साफ सफाई, बैरिकेडिंग, लाइटिंग, सुरक्षा व्यवस्था, ट्रैफिक व्यवस्था समेत अन्य तरह की व्यवस्थाएं शामिल है। वहीं इस मेले को लेकर अलग अलग मान्यताओं वाले विभिन्न पंथियों के साधु संत भी सोनपुर पहुंच रहे हैं। जिलाधिकारी अमन समीर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला का आयोजन पर्यटक विभाग, कला संस्कृति एवं युवा विभाग, जनसंपर्क विभाग एवं जिला प्रशासन saran द्वारा किया जा रहा। मेले में सैलानियों के लिए समुचित तौर पर प्रशासनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य, मनोरंजन सहित अन्य व्यवस्थाएं की गई हैं। वहीं इसके अलावा मेले के सफल आयोजन के लिए दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी एवं पुलिस कर्मियों की भी नियुक्ति की गई है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Pritish Nandy के बारे में। Pritish Nandy एक भारतीय कवि, चित्रकार, पत्रकार, सांसद, मीडिया और टेलीविजन व्यक्तित्व, पशु कार्यकर्ता और फिल्मों, टीवी और स्ट्रीमिंग सामग्री के निर्माता हैं। वह महाराष्ट्र से राज्यसभा के सांसद थे, जो शिवसेना के टिकट पर चुने गए थे। वह अंग्रेजी में कविता की 40 पुस्तकों के लेखक हैं और उन्होंने बंगाली, उर्दू और पंजाबी के अन्य लेखकों की कविताओं के साथ साथ ईशा उपनिषद के न एक नए संस्करण का अंग्रेजी में अनुवाद किया है। इनके अलावा उन्होंने कहानियों और गैर काल्पनिक पुस्तकों के साथ साथ संस्कृत से शास्त्रीय प्रेम कविता के अनुवाद की 3 किताबें भी लिखी हैं। वह 1980 के दशक में the Times of India group के प्रकाशन निदेशक और the Illustrated Weekly of India, the Independent और फिल्मफेयर के संपादक थे। उन्होंने अपने चित्रों और सुलेख की 6 प्रदर्शनियां आयोजित की हैं। उन्होंने उन्नीस में content company Pritish Nandy communications limited की स्थापना की। उन्होंने भारत के पहले पशु अधिकार एनजीओ पीपल फॉर एनिमल्स की भी स्थापना की। उन्नीस सौ सतहत्तर में भारत के राष्ट्रपति से पद्मश्री, 2008 में कर्मवीर पुरस्कार, 2012 में अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी पुरस्कार और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री से बांग्लादेशी मुक्ति युद्ध पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। बीपीएससी उनहत्तरवीं मेंस पंजीकरण के लिए अधिसूचना जारी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बीपीएससी उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 27 नवंबर 2023 से बीपीएससी उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, जिसके लिए आवेदन शुल्क के तौर पर सामान्य वर्ग के लिए सात सौ पचास रुपए, तो वहीं बिहार राज्य के एस सी एस टी दिव्यांग अभ्यर्थियों व महिला अभ्यर्थियों के लिए दो सौ रुपए निर्धारित किए गए हैं। बता दें कि इसके लिए अंतिम तारीख 6 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि बीपीएससी की इस परीक्षा के जरिए राज्य में पीसीएस स्तर के 475 पदों पर योग्य अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। मालूम हो कि बीपीएससी उनहत्तरवीं प्रारंभिक परीक्षा 2023 में कुल 5299 उम्मीदवारों को सफल घोषित किया गया था। मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जारी। बिहार सरकार के पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के द्वारा मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया है कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जारी है। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी इस योजना का लाभ पाने के लिए आवेदन करना चाहते हैं वो इसके लिए विभागीय website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash B C E B C W E L F A R E slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के तहत उनहत्तरवीं बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले बिहार राज्य के अधिसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के स्थायी निवासी अभ्यर्थियों को एक मुश्त पचास हजार रुपए प्रोत्साहन राशि के रूप में दिए जाते हैं। ऐसे में इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए शून्य छह एक दो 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 एक पाँच चार शून्य छह पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। स्कूलों में जितने होंगे शिक्षक उतने होंगे वर्ग कक्ष। राज्य के सभी शिक्षक अलग अलग कमरे में एक साथ बच्चों को पढ़ा सके, इसको लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि वे यह सुनिश्चित करें कि राज्य के किसी भी सरकारी स्कूल में जितने शिक्षक कार्यरत हैं उतने वर्ग कक्ष भी अनिवार्य रूप से रहे। बता दें कि के के पाठक की ओर से लिखे पत्र में स्पष्ट कर दिया गया है कि शिक्षकों की हुई नियुक्ति को देखते हुए स्कूलों में आधारभूत संरचना के विकास की तुरंत आवश्यकता है, इसलिए अतिरिक्त कमरों और प्रीफेब कक्षाओं का निर्माण जल्द कराए। सभी डीएम यह सुनिश्चित करेंगे कि नए शिक्षकों के आने के बाद ऐसी स्थिति नहीं आए कि एक ही कमरे में दो शिक्षक कक्षाएं लेते दिख जाएं। इसलिए अपने जिले के जनप्रतिनिधियों की बैठक बुलाकर स्कूलों में इस परेशानी से निपटने के लिए क्या-क्या काम किया जाएगा उसे चिन्हित करें। इसमें प्राथमिकता केवल एक होनी चाहिए कि हर शिक्षक के लिए एक कमरा जरूर हो। मनोज बाजपेयी की नई फिल्म Zoram का ट्रेलर हुआ लॉन्च। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता मनोज बाजपेयी की आने वाली नई फिल्म Zoram का ट्रेलर लॉन्च कर दिया गया है। बता दें कि यह नई फिल्म नहीं है, लेकिन इसे बस आम पब्लिक के लिए रिलीज किया जाने वाला है। मालूम हो कि यह फिल्म रिलीज होने से पहले दुनिया भर के पॉपुलर फिल्म फेस्टिवल्स में घूम चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह फिल्म देवाशीष मखीजा के द्वारा बनाया गया है, जिसमें मजबूत पॉलिटिकल कमेंट्री है। Zoram में दर्शक खुद को मोहम्मद जिशान अयूब के कैरेक्टर के जरिए ढूंढ पाएंगे। उनका किरदार एक ईमानदार पुलिस वाले का है जो बस अपनी ड्यूटी कर रहा और अपने कर्तव्य को निभाने के दौरान ही उसे जमीनी हकीकत का पता चलता है। इस फिल्म में मनोज बाजपेयी, मोहम्मद जिशान अयूब के अलावा तनिष्ठ चटर्जी और स्मिता तांबे भी नजर आने वाली हैं। बता दें कि यह फिल्म 8 दिसंबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। अब महिला ड्राइवर भी चलाएंगे पुलिस वाहन और पकड़ेंगी अपराधियों को। बीते दिन पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी देते हुए बताया गया कि अब बिहार पुलिस में महिलाएं भी अपराधियों को पकड़ने के लिए गाड़ी चलाएंगी। इसके लिए 27 नवंबर 2023 से ट्रेनिंग की शुरुआत हो रही है। बता दें कि आठ सौ सैंतालीस ड्राइवर कांस्टेबल में 10 महिला पुलिस ड्राइवर भी शामिल है। ये सभी लोग नाथनगर में अपनी ट्रेनिंग करेंगे जो कि 6 महीने की होगी। इसके साथ ही एडीजी के द्वारा यह भी बताया गया कि पहले डायरेक्ट डीएसपी में बहाल होने के बाद प्रमोशन के आधार पर डायरेक्ट आईपीएस बनाकर एसपी बना दिया जाता था, लेकिन अब पिछले साल से बदलाव कर दिया गया है और अब जो डायरेक्ट एसपी बनेंगे उन्हें 7 से 10 साल के बीच एक ट्रेनिंग और 14 साल से 18 साल के बीच दूसरी ट्रेनिंग कराई जाएगी, जिसकी अवधि 8 सप्ताह रहेगी। इस ट्रेनिंग की शुरुआत भी 27 नवंबर से हो रही है। 27 नवंबर को बिहार के इस जिले में लगेगा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 27 नवंबर 2023 को बिहार के बेगूसराय में बेगूसराय नियोजनालय के द्वारा रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें 200 युवाओं को रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है। इस बारे में बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस रोजगार मेला में 25 वर्ष तक के आईटीआई पास बेरोजगार अभ्यर्थियों को लावा मोबाइल कंपनी में बतौर ऑपरेटर 200 सीटों पर रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। जिन भी उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा उन्हें 10,000 सैलरी, एक साल का अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट सहित कई अन्य सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। ऐसे में वो लोग जो इस रोजगार मेला में शामिल होना चाहते हैं वह जिला नियोजनालय कार्यालय पहुंचकर इससे जुड़ी पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि यह रोजगार मेला संयुक्त श्रम भवन में जिला नियोजनालय के कार्यालय में आयोजित किया जाने वाला है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जरासंध के अखाड़ा के बारे में। जरासंध का अखाड़ा राजगीर में सोन भंडार के पास स्थित एक ऐतिहासिक स्थान है। यह राजगीर के ऐतिहासिक स्थानों में से एक है और राजगीर के दर्शनीय स्थलों में से एक है। यह वह स्थान है जहां जरासंध और उसकी सेना द्वारा मार्शल आर्ट का अभ्यास किया जाता था। वह उस समय भगवान कृष्ण के विरोधी सभी राजाओं और योद्धाओं को एकजुट करते थे और उन्हें यहाँ प्रशिक्षित करते थे। इसके अलावा जरासंध का अखाड़ा वह स्थान था जहाँ भीम और जरासंध के बीच महाकाव्य युद्ध हुआ था। जरासंध की कथा के अनुसार ऐसी मान्यता है कि जरासंध ने निन्यानवे राजाओं को पराजित कर उन्हें बलि के रूप में पेश करने के लिए कैद कर लिया था। चूंकि वह एक ताकतवर और अजेय पहलवान था, इसलिए वह राजाओं को चुनौती देते थे कि वे अपने कुश्ती चौक पर उनके साथ कुश्ती करें। जरासंध की भयावह योजना को समाप्त करने के लिए भगवान कृष्ण ने भीम को सलाह दी कि वह जरासंध को मारने के लिए द्वंद्व युद्ध में उससे छल करे। इस स्थान को जरासंध के पौराणिक मंच माना जाता है। बिहार के 23 लाख बच्चों को नहीं मिलेगा योजनाओं का लाभ। माध्यमिक शिक्षा निदेशक सह नोडल पदाधिकारी डीबीटी कोषांग कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा निर्देश जारी करते हुए यह कहा गया है कि बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले वे सभी 23 लाख बच्चे जिनका नाम स्कूलों में लगातार अनुपस्थित रहने के कारण काट दिया गया है, उन्हें चिन्हित किया जाए और उनके नाम भेजे जाए ताकि उन बच्चों के नामों को मेधा सॉफ्ट पोर्टल से भी हटाया जाए। बता दें कि नाम चिन्हित करने को लेकर एक सप्ताह तक का समय दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के जिन जिलों से बच्चों के नाम काटे गए हैं और अब उनके नाम मेधा सॉफ्ट पोर्टल से काटे जाने वाले हैं, उनमें गया से इक्यासी हजार तीन सौ सतहत्तर, पश्चिम चंपारण से एक लाख अड़तीस हजार चार सौ चौरानवे, पटना से एक लाख सात सौ अट्ठाईस, पूर्वी चंपारण से एक लाख पैंतालीस हजार छह सौ छियासठ, vaishali से एक लाख चौंतीस हजार दो सौ अड़सठ, sitamarhi से नवासी हजार तीन सौ उनचास, samastipur से नब्बे हजार छह सौ छब्बीस और दरभंगा से बानवे हजार आठ सौ निन्यानवे बच्चों के नाम शामिल हैं। छठ महापर्व को यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में शामिल करने के लिए कवायद तेज। छठ महापर्व को दुनिया के कई देशों में मनाया जाता है। इसी को देखते हुए बिहार म्यूजियम की ओर से छठ महापर्व को यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में शामिल करने के लिए कवायद तेज कर दी गई है। बता दें कि इसको लेकर बिहार म्यूजियम को कुछ अहम डॉक्यूमेंट भेजने हैं, जिनमें बिहार म्यूजियम की तस्वीरें, एक लघु वीडियो, विभिन्न देशों में जहां छठ पूजा की जाती है उनके इनपुट शामिल हैं। इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस डॉक्यूमेंटेशन के जरिए बिहार म्यूजियम के द्वारा यह दिखाया जाएगा कि महापर्व कब से किया जा रहा, इसकी परंपरा कितनी पुरानी है और यह कैसे किया जाता है। इस बारे में बिहार म्यूजियम के महानिदेशक अंजनी कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि महत्वपूर्ण स्थान और बिल्डिंग को वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को की ओर से हेरिटेज घोषित किया जाता है। मालूम हो कि अगर छठ महापर्व को यूनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज घोषित कर दिया जाता है तो यह बिहार के लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी और इससे बिहार की दुनिया भर में एक अलग पहचान बनेगी।
मैट्रिक की 27 नवंबर को होने वाली सेंटअप परीक्षा की डेट बदली। बीते गुरुवार से वार्षिक माध्यमिक परीक्षा यानी कि मैट्रिक की सेंटअप परीक्षा 2024 की शुरुआत हो चुकी है, जो कि 27 नवंबर तक आयोजित की जाने वाली है। लेकिन बोर्ड की ओर से अब 27 नवंबर को होने वाली परीक्षा की तिथि में बदलाव कर दिया गया है। बता दें कि अब यह परीक्षा 4 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। मालूम हो कि सत्ताईस दिसंबर को ऐच्छिक विषयों की सैद्धांतिक परीक्षा होनी थी, लेकिन अब यह चार दिसंबर को होगी। ऐसे में अब सत्ताईस नवंबर को गुरु नानक जयंती के अवसर पर अवकाश है। संशोधित कार्यक्रम बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी कर दिया गया है। बता दें कि 4 दिसंबर को होने वाली परीक्षा दो पाली में होगी, जिसमें पहली पाली सुबह साढ़े नौ बजे से बारह पैंतालीस बजे और दूसरी पाली दोपहर दो बजे से पांच पंद्रह बजे तक आयोजित की जाएगी। वहीं इसका रिजल्ट विद्यालय के प्रधान को सात दिसंबर तक जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय को भेजना होगा। बिहार के तापमान में हो रही गिरावट। बिहार में ठंड का आगाज हो गया है। राज्य के न्यूनतम और अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। ग्रामीण इलाकों में पछुआ हवा ने कनकनी बढ़ा दी है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार शुक्रवार को प्रदेश के पश्चिमी भागों के न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की गिरावट के साथ ठंड में और बढ़ोतरी होने के आसार है। पछुआ हवा के प्रवाह से सुबह और शाम में ठंड का असर बना रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार पटना समेत अधिकांश भागों में धुंध का प्रभाव बना रहेगा। वहीं हिमालय के तलहटी वाले इलाकों में हल्के से मध्यम दर्जे का कोहरा छाए रहने की संभावना है। बिहार में 27 नवंबर तक मौसम शुष्क बना रहेगा। इस दौरान आसमान पूरी तरीके से साफ रहेगा। हालांकि सुबह और शाम के समय हल्के कोहरे का असर देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव सात से छह किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी वजह से राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय हल्के स्तर का कोहरा छाए रहने का आसार है। हालांकि दोपहर में धूप देखने को मिल रही है। राजकीय कल्याण छात्रावास में ऐसे होता है नामांकन। अनुसूचित जाति एवं जनजाति समुदाय के शैक्षणिक विकास के लिए बिहार सरकार के द्वारा 112 राजकीय कल्याण छात्रावास का निर्माण करवाया गया है, जिसका लाभ अब विद्यार्थी ले सकते हैं। बता दें कि अगर आप भी सरकार के द्वारा दी जाने वाली इस लाभ का फायदा उठाना चाहते हैं तो हम बता दें कि राजकीय कल्याण छात्रावास में कैसे नामांकन होता है। बता दें कि छात्रावास में नामांकन लेने के लिए कोई शुल्क निर्धारित नहीं की गई है। इसमें पिछले परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर मेधा सूची तैयार कर रिक्तियों के अनुरूप नामांकन का प्रावधान है। मालूम हो कि इस छात्रावास में आवासन एवं अन्य सुविधाएं दी जाती हैं। इसके साथ ही छात्र छात्राओं को 15 किलोग्राम निःशुल्क खाद्यान्न दिया जाएगा, जिसमें 9 किलोग्राम चावल एवं 6 किलोग्राम गेहूं शामिल होगा। वहीं मुख्यमंत्री छात्रावास अनुदान योजना के तहत प्रतिमाह एक हजार रुपए अनुदान दिए जाएंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला के जिला अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। के के पाठक ने रोहतास में शिक्षकों को दी नसीहत। बीते दिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक रोहतास पहुंचे, जहां उन्होंने कई विद्यालयों का निरीक्षण किया। इसी दौरान जब वे निरीक्षण करने शिवसागर प्रखंड के घोरघट स्थित प्राथमिक विद्यालय पहुंचे तो उन्होंने वहां एक क्लास में क्षमता से अधिक बच्चों को बैठाए जाने पर नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा कि एक कक्षा में अधिक से अधिक पचास छात्रों को ही बैठाया जाए ताकि पढ़ाई में बाधा उत्पन्न न हो। हालांकि विभाग की कोशिश है कि एक कमरे में तीस छात्र की बैठे। इसके साथ उन्होंने छात्रों से टेस्ट को लेकर कई सवाल भी पूछे। उन्होंने विद्यालय के प्रधानाध्यापक को निर्देश देते हुए कहा कि वे जल्द से जल्द विद्यालय भवन का विस्तार करें। इसमें पैसे की कमी होने पर इसकी सूचना विभाग को दे ताकि पैसे की व्यवस्था की जा सके। वहीं इस दौरान के के पाठक के द्वारा शिक्षकों को नसीहत देते हुए कहा गया कि विद्यालय में शिक्षकों के रेगुलर उपस्थित होने का सिलसिला मेरे जाने के बाद भी चलता रहना चाहिए। एसएसबी ने नवासी नेपाली शराब बोतल किया बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही। बता दें किसी कोशिश के तहत भारत नेपाल सीमा पर तैनात एसएसबी के बारहवीं बटालियन की कंपनी मुख्यालय कंचनबाड़ी के जवानों के द्वारा गश्ती के दौरान सीमा पिलर संख्या एक सौ छियालीस के भारतीय क्षेत्र दरगाह बस्ती के पास से नेपाल से भारत की ओर जा रहे एक गाड़ी से जांच करने पर नवासी बोतल नेपाली शराब बरामद की गई। हालांकि इस दौरान तस्कर भागने में सफल रहा। बता दें कि बरामद किए गए शराब को कागजी प्रक्रिया करते हुए बीबीगंज थाना के हवाले कर दिया गया है। मालूम हो कि इस बात की जानकारी कंपनी के इंस्पेक्टर विकास घोष के द्वारा दी गई है। munger में आज मेडिकल कॉलेज अस्पताल का शिलान्यास करेंगे नीतीश तेजस्वी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा आज यानी कि 25 नवंबर 2023 को munger के जमालपुर प्रखंड के बांक पंचायत के मंगड़ा पोखर संदलपुर बाग में मेडिकल कॉलेज अस्पताल का शिलान्यास किया जाना है। ऐसे में इसको लेकर जिला प्रशासन की ओर से तैयारी कर ली गई है। बता दें कि इस कार्यक्रम को लेकर मंच का निर्माण मंगला पोखर संदलपुर बाग में किया गया है। वहीं आरडी एंड डीजे कॉलेज में हेलीपैड भी बनाया गया है। बता दें कि सीएम और डिप्टी सीएम के आगमन को लेकर पूरे शहर को पोस्टर बैनर से पाट दिया गया है। मालूम हो कि शिलान्यास के दौरान मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 100 बेड के आधुनिक प्री फैब्रिकेटेड अस्पताल एवं बत्तीस बेड का शिशु रोग का आधुनिक प्री फैब्रिकेटेड पीकू वार्ड का भी सीएम और डिप्टी सीएम के द्वारा उद्घाटन किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री का संभावित कार्यक्रम 12 बजे रखा गया है। राहुल गांधी का वीडियो शेयर कर जीतन राम मांझी का बयान। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संयोजक जीतन राम मांझी के द्वारा कांग्रेस नेता राहुल गांधी का एक वीडियो एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर शेयर कर उन पर दलितों का अपमान करने का आरोप लगाया गया है। उन्होंने वीडियो शेयर कर ट्वीट कर लिखा है कि सदन में नीतीश जी दलितों को अपमानित करे, राहुल गांधी जी दलितों के टिकट काटने की बात करे, आरजेडी वाले दलितों को उनका अधिकार न दे। भाई साहब, ये इंडी गठबंधन है या दलित विरोधी संगठन? मुझे जितना अपमानित करना है कर लीजिए, पर हाथ जोड़कर निवेदन है कि देश के दलितों को और बेइज्जत मत कीजिए। मालूम हो कि इससे पहले जीतन राम मांझी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी दलितों का अपमान करने का आरोप लगाया गया था।
भारतीय टीम के नए फिनिशर को लेकर पूर्व क्रिकेटर ने किया दावा। बीते गुरुवार को विशाखापट्टनम में ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मुकाबले में रिंकू सिंह के द्वारा भारतीय टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई गई। बता दें कि रिंकू सिंह के द्वारा चौदह गेंदों में चार चौके की मदद से नाबाद बाईस रन बनाए गए। वहीं अब रिंकू सिंह की मैच फिनिश करने की क्षमता को लेकर पूर्व क्रिकेटर अभिषेक नायर के द्वारा जियो सिनेमा पर बातचीत करते हुए तारीफ किया गया है। उन्होंने कहा कि इसमें काफी चरित्र की मांग होती है। हम किसी के बारे में बात करते हैं जिसने आईपीएल या घरेलू क्रिकेट में ऐसा करके दिखाया हो। रिंकू को देखा जिसने अहम समय पर अपना धैर्य बरकरार रखा और मौके का इंतजार किया। इस खिलाड़ी की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। भारतीय टीम के लिए रिंकू ने ऐसा तीसरी बार करके दिखाया। उन्होंने कहा कि तीसरी बार भारतीय टीम ने चाहा कि रिंकू कुछ विशेष करके दिखाए और उन्होंने हर बात खुद को साबित किया है। वो पाँच से सात साल से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेल रहा, लेकिन उसमें परिपक्वता और शैली वैसी ही नजर आ रही है जैसे पाँच से सात वालों की होती है। उन्होंने कहा कि रिंकू ने बताया कि उसमें पारी फिनिश करने की क्षमता है। यह आसान नहीं और पिछले कुछ समय से यह जिम्मेदारी एम एस धोनी व हार्दिक पांड्या के कंधों पर थी, मगर इनके बाद किसी ने इस जिम्मेदारी को इतनी खूबी से नहीं निभाया। यह सिर्फ रन की बात नहीं, लेकिन रिंकू जिस तरह यह करके दिखा रहा है वो बात है। वो अपनी क्रिकेट बड़े शांत और सौम्य तरीके से खेल रहा है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। इलाहाबाद उच्च न्यायालय का अठारह सौ छियासठ में उद्घाटन हुआ। भारत में राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई। स्वतंत्र भारत के संविधान पर संवैधानिक समिति के अध्यक्ष ने उन्नीस सौ उनचास में हस्ताक्षर किए तथा इसे तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया। टेलीफोन की एस टी डी टी व्यवस्था को भारत में पहली बार कानपुर और लखनऊ के बीच उन्नीस सौ साठ में प्रयोग किया गया। बेनजीर भुट्टो दो हज़ार एक में नई दिल्ली में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी से मिली। भारत के प्रसिद्ध भाषाविद, साहित्यकार तथा विद्याशास्त्री सुनीति कुमार चटर्जी का जन्म अठारह सौ नब्बे में हुआ। मशहूर फिल्म निर्देशक और संगीत में ध्वनि के जानकार देवकी बोस का जन्म अठारह सौ अंठानवे में हुआ। मुस्लिम सूफी लेखक, आध्यात्मिक नेता रियाद अहमद गौहर शाही का जन्म उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ। ग्यारहवीं और पंद्रहवीं लोकसभा के सदस्य अरविंद कुमार शर्मा का जन्म उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ। त्रिपुरा के राजनीतिज्ञ एवं त्रिपुरा के दसवें मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव का जन्म उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। भारत की प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर झूलन गोस्वामी का जन्म उन्नीस सौ बिरासी में हुआ। प्रसिद्ध लेखक, शिक्षाविद और भारतीय संस्कृति के प्रचारक टी एल वासवानी का निधन अठारह सौ उन्यासी में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध निर्माता, निर्देशक और पटकथा लेखक चंदूलाल शाह का निधन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध संगीतकार आर सी बोराल का निधन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ। भारत के पांचवें उप प्रधानमंत्री और महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री यशवंतराव चौहान का निधन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर रामास्वामी परमेश्वरन का निधन उन्नीस सौ सतासी में हुआ। भारत की प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना सितारा देवी का निधन दो हज़ार चौदह में हुआ।
वायरल में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर इंटेलिजेंस ब्यूरो की ओर से जारी एक पत्र में प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और जवाब मांगा जा रहा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के अधीन किसी भी संगठन द्वारा ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया गया है। कभी भी ऐसे ईमेल का जवाब न दें। व्हाट्सएप में एआई चैट्स के लिए मिलेगा ये खास ऑप्शन। व्हाट्सएप में एक नया फीचर आपको जल्द मिलेगा जो आपका यूजर एक्सपीरियंस बदलेगा। कंपनी एआई चैट्स के लिए एक नया ऑप्शन आपको चैट सेक्शन में देने वाली है। व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के मुताबिक कंपनी एक नया चैट आइकन आपको प्लस टैब के ऊपर देने वाली है, जहां से आप सभी open AI powered AI chats को एक्सेस कर पाएंगे। फिलहाल ये अपडेट कुछ एंड्रॉइड बीटा टेस्टर्स के पास है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। सरल भाषा में अगर आपको समझाए तो नए चैट आइकन के तहत आप उन चैट्स को एक्सेस कर पाएंगे जो एआई जनरेटेड होगी। जैसे मान लीजिए किसी कंपनी का एआई चैटबॉट आपको कुछ जानकारी देगा तो ये चैट आपको नॉर्मल चैट लिस्ट के बजाय नए टैब में दिखेगी। बता दें कि अगर आप भी उन लोगों में हैं जो व्हाट्सएप के तमाम नए फीचर्स पहले पाना चाहते हैं तो इसके लिए कंपनी के बीटा प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं। प्रोड्यूसर राजकुमार कोहली का हार्ट अटैक से हुआ निधन। हिंदी सिनेमा के जाने माने प्रोड्यूसर राजकुमार कोहली का बीते दिन तिरानवे साल की उम्र में हार्ट अटैक से निधन हो गया। बता दें कि राजकुमार कोहली को कई बेहतरीन फिल्मों के लिए जाना जाता है, जिनमें नागिन, जानी दुश्मन, नौकर बीवी का बदले की आग, मुकाबला और राज तिलक जैसे कई फिल्म के नाम शामिल है। उन्होंने इंडस्ट्री में धर्मेंद्र, जितेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा, अनिता राज और सुनील दत्त जैसे कई बड़े कलाकारों के साथ काम किया है। हालांकि इन्हें असली पहचान जानी दुश्मन फिल्म से मिली, जो वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में रिलीज हुई थी। बता दें कि राजकुमार कोहली के निधन की खबर से सिनेमा जगत में शोक की लहर है। हर कोई सोशल मीडिया पर इन्हें नम आंखों से श्रद्धांजलि दे रहा है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार राजकुमार कोहली का निधन 24 नवंबर की सुबह करीबन 8 बजे हुआ। नहाने के लिए बाथरूम जा रहे थे, जब बहुत देर तक बाहर नहीं निकले तो फिर बेटे अरमान कोहली ने दरवाजा तोड़ा। इसके बाद पिता को आनन फानन में अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां पर डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। बाजार का आखिरी दिन मामूली गिरावट के साथ हुआ बंद। बीते दिन यानी कि शुक्रवार को बाजार का आखिरी दिन मामूली गिरावट के साथ बंद हुआ। बता दें कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स सैंतालीस दशमलव सात सात अंक यानी शून्य दशमलव शून्य सात दो प्रतिशत गिरकर पैंसठ हजार नौ सौ सत्तर दशमलव शून्य चार अंक पर बंद हुआ। तो वहीं एनएसई का पचास शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी सात दशमलव तीन शून्य अंक या शून्य दशमलव शून्य तीन सात प्रतिशत फिसलकर उन्नीस हजार सात सौ चौरानवे दशमलव सात शून्य के स्तर पर बंद हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन जिन पांच सेंसेक्स में तेजी देखी गई उनमें Axis bank, HDFC bank, ICICI bank, JSW steel और महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर शामिल है। वहीं जिन पांच शेयरों में गिरावट देखी गई उनमें HCL tech, Wipro, Tata consultancy services, tech Mahindra और नेस्ले इंडिया के शेयर शामिल हैं।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का पहला संस्करण 10 से 17 दिसंबर तक कहां में आयोजित किया जाएगा? Option A New Delhi, option B Patna, option C Chennai, option D Ahmedabad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, हाल ही में पूर्व क्रिकेटर सौरव गांगुली को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? Option A Jharkhand, option B Uttar Pradesh, option C Gujarat, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। अगला सवाल, निम्न में से कौन पटना कलम शैली से संबंधित चित्रकार है? Option A Hulas Lal, option B Jairam Das, option C Shivdayal एवं ईश्वरी प्रसाद, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला सवाल, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Tamil Nadu, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, भारत का वह कौन सा प्रथम राज्य है जिसने भूमि सुधार कानून बनाए? Option A Bengal, option B Orissa, option C Bihar, option D Andhra Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इशिका निराला, उमेश ऋषिदेव, चंद्रदीप, विवेक पंडित, विवेक मिश्रा, दिलचंद सदा, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, राजीव कुमार, गोनर शर्मा, सेवानंद ठाकुर, अनिल कुमार, अनवर करीम खान, अतीक खान, संगीता गुप्ता। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार महागठबंधन की सरकार आने के बाद बिहार में पहले की तुलना में रोजगार में वृद्धि हुई है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।